Hi friends, this is Asim from Campus Law Center, Faculty of Law, University of Delhi. Today I would like to discuss landmark case of law of torts which is mentioned in our case mat. Case का नाम है हे और Bourhill वर्सेस Young ये 1942 का केस है और ये जो केस है वो मुख्य रूप से नर्वस शॉक पे बेस्ड है। तो चलिए अब इस केस के फैक्ट, इशू और जजमेंट पे आते हैं। इस केस में एक मोटरसाइकिलिस्ट जो है नेग्लिजेंटली एक्सेसिव स्पीड में ड्राइव करता रहता है और वह एक मोटर कार से टकरा जाता है, जिसकी वजह से उसकी स्पॉट डेथ हो जाती है। तो इस केस में जो प्लेंटिव है वो एक फ़िश वाइफ है। तो प्लेंटिव जो है लगभग 45 फीट की दूरी पे होती है उस एक्सीडेंट से, लेकिन वहाँ तक उस एक्सीडेंट का नॉइज़ जो है आता है तो जो प्लेंटिव है वो उस नॉइज़ को सुनती है, लेकिन वो एक्सीडेंट की जगह पर नहीं होती है, तो वो एक्सीडेंट होते हुए नहीं देख पाती है। उसके बाद होता क्या है कि मोटरसाइकिलिस्ट की बॉडी को हटा दिया जाता है और हटा देने के बाद जो प्लेंटिव है वो उस जगह पे जाती है जहाँ पे एक्सीडेंट हुआ होता है। तो वो देखती है कि अभी भी रोड पे ब्लड जो है मोटरसाइकिलिस्ट का वो बिखरा पड़ा हुआ है, तो उसकी वजह से जो प्लेंटिव है नर्वस शॉक से सफ़र कर जाती है। उस टाइम पे यानी कि एक्सीडेंट के टाइम पे अगर देखा जाए तो जो प्लेंटिव है वो आठ महीने की प्रेग्नेंट होती है और लगभग एक महीने के बाद जो है उसका बच्चा दुनिया में आने वाला होता है। तो वो जो नर्वस शॉक से सफ़र की है उस इंजुरी की वजह से वो मोटरसाइकिलिस्ट के रिप्रेजेंटेटिव के अगेंस्ट में कोर्ट में केस ठोक देती है कंपनसेशन के लिए। तो चलिए अब कोर्ट के ऑब्जर्वेशन और डिसीजन पे आते हैं। जब मामला कोर्ट में जाता है तो कोर्ट कहती है plaintiff was not within the area of potential danger arising as the result of his negligence act and accordingly he owed no duty of care to her. यानी कि एक्सीडेंट के समय में प्लेंटिफ जो है वो पोटेंशियल डेंजर में नहीं थी, यानी कि एक्सीडेंट के समय में प्लेंटिफ को कोई भी खतरा नहीं था। कोर्ट आगे कहती है कि प्लेंटिफ जो है वो एक्सीडेंट में इन्वॉल्व भी नहीं थी और यहाँ तक कि उसने एक्सीडेंट होते हुए देखा भी नहीं है, इसलिए प्लेंटिफ का जो कंटेंशन है वो कोर्ट रिजेक्ट कर देती है कि वो नर्वस शॉक से सफ़र की है तो उसे कंपनसेशन चाहिए। यानी कि फाइनली कोर्ट जो है प्लेंटिफ के कंटेंशन को रिजेक्ट करते हुए कंपनसेशन क्लेम को भी रिजेक्ट कर देती है। तो इस केस के फैक्ट, इशू और जजमेंट यही है। I hope कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको इस केस का Pdf चाहिए तो कमेंट बॉक्स में WhatsApp नंबर दिया गया है, आप मैसेज करके Pdf ले सकते हैं। Thank you so much.